नमस्कार साथियो, मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी बार फिर शे स्वागत है, साथियो जैसा की आपको अउगत है, सभी क्रमचारियों और सिख्षकों की पंचाय चुनाओ में डूटी लगी थी। और डूटी लगने के बाद हमारे पहुत सारे सिक्सक और करमचारी संकरमित हो गए है जिन में से कुछ सिक्सकों की मोत भी हो चुकी है। ऐसे में मुख्यमंतरी सिरी योगी आदित्यनाद जी ने निर्देश दिये हैं कि पंचायक चुनाओं में लगे हुए सभी करमचारीों की कोरोना जांच कराई जाए। एक प्लेटफार्म पर मिले तो उसके लिए मैंने इनफोर्मेटिव वीडियो वाट्सप ग्रूप इनफोर्मेटिव वीडियो टेलिग्राम ग्रूप बनाए हुए हैं आप चाहें तो मेरे ग्रूप से जुड़ सकते हैं। कि पंचायक चुनाओं में सेवा देने वाले सभी कार्मिकों की टेस्टिंग जरूर की जाए। सभी पुलिस लाइन में कोवीड के केर सेंटर इस्थापित कराया जाए। यहां कम से कम दो दो ओक्सिजन कंसल ट्रेटर उपलवद कराया जाए। मुख्य मंतरी ने बुधवार रात कोवीड प्रबंधन के संबंद में मंडला युक्त, एडी जी, जिला दिखारी, डी आई जी, पुलिस कप्तान के साथ वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिए यह निर्देश दिये। सियम ने कहा कि अगर कहीं नियत सुल्क से अधिक की वसूली की घटना हो तो ततकाल दोस्यों के खिलाप महमारी एक्ट के अंतरगत कारवाही की जाए। अलीगड, मुरादाबाद, जहांसी, आदिक के जिला दिकारियों से समवाद किया, उनके जनपदों में कोवीड-19 की इस्तती, प्रभंदन, बचाव व्य उपचार के सम्बद में जानकारी प्राप्त की और आवशक दिशा निर्देश दिये। कुछ अस्पतालों द्वारा बैडखाली होने के बाद भी मरीजों को एडमिट करने से इनकार की घटनाए संग्यान में आई हैं, अस्पतालों का यह रवया कता ही ठीक नहीं है, निजी अस्पतालों में यदि कोई मरीज अपने इलाज का खर्च देने में ऐसमर्थ है, तो उसका भुगतान रज्य सरकार करेगी, काफी अच्छी न्यूज है और काफी अच्छे निर्देश दिये गए हैं, जो क्रमचारी चुनाओ की डूटी करके आए हैं, उनको संक्रमित होने की बहुत ज़्यादा संभावना है, इसलिए उनका टेस्ट होना जरूरी है, इसके लिए मुख्यमंत्र योगिया तिन निर्देश दिये हैं, इसके साथ साथ सीम ने कहा कि होम आईसोलेशन में इलाजरत लोगों की जरूरतों का पूरा ध्यान रखा जाए, मेडिकल किट उपलब्द कराने में विलम अक्षम है, अगले तीन दिनों में परदेश के सो मरीजों को मेडिकल किट उपलब्द करा दिया जाए, नोन कोविड मरीजों को भी टेली कंसल्टेंसन की सुविधा मिले होम आईसोलेशन में रखे जाने से पूर मरीज को मेडिकल किट दी जाए, उसे जरूरी सावधानियों के बारे में विधीवत जानकारी दी जाए, उस्पिटल का निरिक्षन करे, हरते, किडनी आदी से जुड़े नोन कोविड गंबी रोगयों के इलाज के लिए अस्पताल डेडिकेट किये जाए, गर्वबती महिलाओं को तुरंट साहिता दी जाए, मंडला युक्त इस तर पर इसकी कारिय योजना बना कर वेवस्ता ल अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, वीडियो पे कमेंट्स करें और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बैल का इकन को प्रेस कर दें जिससे क आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके धन्यवाद